नमस्कार, मैं ज्योतिष दीपिका आप सभी का Astroyogi Hindi यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। हर बार की तरह इस बार भी हम आपके सामने मासिक राशिफल लेकर आए हैं। मेष राशि से लेकर के मीन राशि के सभी जातकों के जीवन में आखिरकार क्या घटनाएं घटेंगी नवंबर माह के दौरान, ये आपके लिए एक आपकी चंद्र राशि पर आधारित राशिफल तैयार किया गया है। नवंबर का महीना यहाँ पर उत्तम साबित हो रहा है क्योंकि बुध तुला राशि में 2 नवंबर के दिन गोचर कर रहे हैं। इसका सीधा सीधा संबंध यहाँ पर आपकी लाइफ में खुशखबरी से है, यानी कि आप आपकी मान प्रतिष्ठा से है, आपकी प्यार मोहब्बत से है। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर थोड़ा सा जो नकारात्मक देखा जा रहा है वो होगा आपके और आपके पति पत्नी के बीच में आ, यहाँ पर गलतफहमियों के चलते थोड़ा कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव। लेकिन जो लोग प्रेमी जातक हैं उनके लिए यह समय अनुकूल रहेगा। एक दूसरे पर भरोसा करते हुए लाइफ में आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। और तो और यहाँ अगर और चर्चा की जाए कि आखिरकार वृश्चिक राशि के जातकों के जीवन में क्या खास है, तो कहीं ना कहीं आपके करियर में देखा जाए तो उतार चढ़ाव नहीं होकर के एक अच्छा ही ऑप्शन यानी कि एक सकारात्मक चीज़ आपके सामने आएगी। हो सकता है प्रमोशन का आपको गुड न्यूज़ मिल, सुनने को मिले या फिर कोई जॉब में सैलरी इंक्रीमेंट। और तो और आपके आपके सीनियर को यहाँ पर एक वार्तालाप में देखा जा रहा है जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी वार्तालाप होगी और फ़ायदा आप ही को होगा आपके सीनियर के थ्रू यानी कि बॉस के थ्रू। यहाँ पर अगर और ख़ास फरमाने वाली बात होगी तो होगी आपकी सेहत। जी हाँ, नवंबर के महीने में वृश्चिक राशि के जातकों की सेहत काफ़ी ज़्यादा अनुकूल साबित हो रही है। चिंता बिल्कुल नहीं होगी आपके इर्द गिर्द। और तो और आप अपने परिवार वालों के साथ, दोस्तों के साथ, निजी रिश्तों के साथ हंसी ठिठोली करते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कि पूरा का पूरा महीना कहीं ना कहीं एंजॉय वाला होगा जहां पर आप अपने सभी रिश्तों का आनंद ले सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पर गौर फरमाने वाली जो बात होगी वो होगी बृहस्पति जब कुंभ राशि में गोचर करेंगे, यह कहीं ना कहीं आपके वित्त और व्यापार दोनों में रुकावट कर सकती है और तो और कहीं ना कहीं आपकी प्रतिष्ठा पर भी उंगली उठवा सकती है। यानी कि बेवजह किसी पर ट्रस्ट ना करिए, भरोसा ना करिए, अन्यथा वह पर्सन आपके जीवन में आकर के तबाही कर देगा।
किसी को बेवजह भरोसा करके उसको पैसा ना दीजिए, अपने व्यापार में इंटरफेरेंस ना दीजिए, यानी कि किसी को बेवजह कि क्या कर रहे हैं क्या ना कर रहे हैं इसका गणना करते हुए आगे ना बताइए, अन्यथा आपकी रिस्पेक्ट पर आप बहुत ज़्यादा बात आ सकती है। आपको बहुत सोच समझकर चलना चाहिए। और तो और आपके हाथों से पैसा भी ज़ाया जाता हुआ दिख रहा है थोड़ा सा, लेकिन यहाँ पर जो महीने की शुरुआत होगी वो आपके लिए उत्तम साबित हो रही है, क्योंकि आपके जीवन में पैसे आएंगे भी और आप अच्छी जगह पर इन्वेस्ट भी करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन वहीं साल के जो आखिरी महीने से पहले महीना है यानी कि नवंबर का महीना, यहाँ पर आपके अंत में जाकर के आपकी जो जमा पूंजी है वो भी ज़ाया होगी और प्रॉपर्टी यानी कि अचल संपत्ति का भी नुकसान हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा, किसी पर भरोसा ना करिए, अन्यथा भुगतना आपको पड़ सकता है। चलिए अब जिक्र कर लेते हैं मिथुन राशि की कि आखिरकार मिथुन राशि के जातकों के जीवन में नवंबर का महीना कैसा व्यतीत होगा। तो ये थी बात मासिक राशिफल की नवंबर का महीना जो कि हम देखने जा रहे हैं, इसमें आपका क्या रहेगा लाइफ में, क्या उतार चढ़ाव रहेगा। मेष राशि से लेके मीन राशि तक हमने यह सभी आपके सामने रखे हैं, आपके सभी सवालों के जवाब इसमें हैं। अगली वीडियो हम ज़रूर आपके लिए बनाएंगे। तब तक के लिए अगर आपने हमारे Astroyogi Hindi यूट्यूब चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो अभी के अभी दिए गए बेल आइकन को क्लिक करिए ताकि हमारे द्वारा सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंचे। तब तक के लिए धन्यवाद।
Astroyogi, India's number one live astrology app.